चलिए कोश्यन नमर पांच में कहता है निमलिखित परी में संख्याओं को दसमलब रूप में लिखने पर कौन सा सांत दसमलब में होगा ठीक है इसमें चार पॉइंट दिया है निमलिखित परी में संख्याओं को दसमलब रूप में लिखने पर कौन सा सांत दसमलब होगा ठ ताकि वीडियो का टाइम ज्यादा ना हो चलिए हम बनाते हैं सबसे पहले पहला को उस तरह से सब चारों तीनों बन जाएगा तो इसमें क्या कहता है सांत और और सांत को सिर्फ चूज करना है अब किस तरह से चूज करेंगे तो दियान देंगे कि कोई संक्या में भाग दते हैं तो नीचे में उसका गुनन पर अग्ला 2 आजाहें तो फुल्ण कि क्या होगा सांत होगा दो रहें तो पुल्ण कर रहे हम एक नब में पहले हम बनाते हैं तो आक। है दिया गया है क्वांट लिखेंगे हर बढ़ावर हर बढ़ावर क्या है हर इसका कितना है आप लिखायवल किजैगा जैसे कि एकार्य को एक ही बार में काटेगा अनिकी हम जब लिखेंगे टोटल अनिकी दू बटे इगारे को हम की लिख सकते दू बटे इगारे के पावर एक अब देखिए तो यहां पे पावर इगारे के एक आ गया ठीक है तो अगर नीचे में दो आता चैने 5 आता या 5 दो दोनो एक साथ आता तब उस कंडिशन में क्या होता इसा संख्या सांथ ह टाथ अभी देखिए यहां पर नीचे में न तो दो है ना पांच है यहां पे कहले का मतलब दो और दो रएगा तब सांथोगा 5 देगा तब सांथ होगा और दू गुना पांच के रूप में रवाद तो स्वांत होगा ठीक है लेकिन ऐसा है नहीं है क्योंकि यहां पर इगार्यक आ गया है ठीक है इसलिए यह क्या हो जाएगा असांत हो जाएगा अब देखे इसको अगर हम चेक करेंगे किस तरह से पूरा तया कटता है या नहीं करता आप चेक कर सकते हैं जैसरिक अधार से दौ में भाग देना ठीक है अब दिखे गारे सब तो छोटा है किस तरह से इसको भाग देंगे सब से पहले समव सब्सेंट अब पॉइंट माने तो क्या होगा जीरो आएगा अब दिखे इसको हम खि यहां पर 88 खिल आएंगे तो कितना बचेगा दो फिर जीरो आ जाएगा सेल पर किरिया फिर रिपीट होते रहेगा ठीके इसलिए यह इसांठ बोलेंगे ठीके एक टोट चेकें बाकी सब को इसी तरह से डारेक्टि बना देंगे ठीकिए यहां पर क्या दियागा दूसरा में पांच बटे नो इसमें हड कितना है कि हषैभ बड़ाबर नौं यम्में करेंगे नौं का गुनन खरते तो कुर से करेंगे तो तुड़ा इसको और किष्टर용 सकते पांच बटessen नौं कुछ सकते हैं कि ते ऐस सकते हैं पांच और उब सकते नहीं कर रहा है नीचे में दो रहाता तो क्या होता है सांत होता नीचे में पांच रहाता तो भी सांत रहाता नीचे में दूग उना पांच के रूप में रहता तो भी सांत रहता लेकिन इसा है नहीं है नीचे में क्या है तीन है इसलिए क्या हो जाएगा कि आसांत असांत दसमलव होगा ठीक है अब नेक्स चलते हैं तीसरा पॉइंट में क्या गाता है फिर उसी तरह यहाँ पर क्या दे दिया है नौवटे सोल है इसका हर क्या है हर दे दिया है 16 अब 16 का गुननखंड करेंगे अगर हम यहाँ पे 16 का गुननखंड आंग करते हैं तदिदेश ह Katy Cape में कालिए एक कितना वार में काता है एक दो तीन 4 चार आCER वार में काटा यह जो सांत होगा क्या होगा अगर चाहेंगे चेक करने तो चेक कर सकते चलिए इसको चेक करते एक और सांत को चेक करते इसका करने का दिःदेगे एक और म से 9 में डिवाइड करते हैं फौरना इसकर आताई है यहां पर पॉइंट मारेंगे जिरो होगा इसी उन सबरने पच्छे अब देखे पॉइंट लगा हो तो जीरो होगा 1696 खिलाएंगे तो बचा कितना 44 इदर हो गया कैंसील यहाँ पर आया जीरो तो 16 दूनी 32 तो दूनी क्या हो गया 32 अनिकी 40 हम यहां पर लिख देते हैं 40 अगर खिलाएंगे 32 तो बचा कितना अब आठ यहां पर पॉइंट लग चुका है तो यहां हो जागा जीरो तो ले पचे एसी केतना बार बखा रहा है पॉच वार मासी अनिकि यह देखिए पुर्णत है केंजील हो जुका है यह जी ना जीरो पॉइंट तक में यह एक सांत को चेक कर देख लिए तो इसमें क्या दिया गया है इसको क्या लिए उड्के लिए तो तुसको क्या यह कड़ें जोंगों खाएगा फिर दू से खाएगा नहीं खाएगा तब इसको किस से खिलाएगे तीन से खिलाएगे तीन पच्छे पंद्रह ठीक है तीन इकाई तीन अब इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं इसको हम क्या लिख सकते हैं में अब दिखिए इस कंदिशन को पभलोगा नीचे में देखिए दूरा तो जाथ तो पांच लाता तो संट राता दूरा पांच है तो संट राता लेकिन हापे क्या कर दाए तीन आ गया तीन आ गया प्रणिशन में तो नहीं होगा तो क्या होगा असांत होगा लिखेंगे ओसांत होगा तो दस्ता मदलग होगा चलिए पूसिन नमर पांच भी किलियर हो गया वडिए आप लोग को पसंद आ रहा तो पिली चाहसे वीडियो को लाइक करें और सेर करें पहले बादे चेनल में प्लीच आप सिस्